क्या आपने कभी किसी ऐसे फल के बारे में सुना है जिसे खा कर इंसान बिमार हूँ सकता है? जी हाँ, दुनिया में ऐसे कई फल है ՜ो हमारी लिए किड़नी फेलियर और पैरालिसिस जैसे बड़े खतरे पैदा कर सकते हैं अरे बीमारी छोड़िये इस दुनिया में ऐसे ऐसे फल भी है जो इंसान के लिए इतने खतरनाक है कि जान फी ले सकते है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए क्यूंकि आप अभी देखने वाले हैं दुनिया के 10 सबसे जहरीले फल जो आपको कभी भी नहीं खाने चाहिए आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस काजू को सेहत के लिए लाबदायक कहा जाता है वो असल में दुनिया के सबसे जहरीले फलों में से एक है जी हाँ अगर आप कच्चे काजू को खाते है तो आपको इसके खराब परिणाम भुगतने पड़ सकते है कच्चे काजू को खाने लाइक बनाने के लिए काफी लंबा प्रोसेस होता है टेक्निकली अगर देखा जाए तो काजू नट नहीं है बलकि एक सीड है जो सेप की तरह दिखने वाले फल का हिस्सा होता है काजू का ये बीच फल के अंदर ना होकर बाहर नीचे की तरफ लटका होता है जो देखने में तो काफी लजीज लगता है लेकिन होता नहीं है तो अगर आप कभी कच्चे काजू को पेड़ पर लगा हुआ देखे तो उसको खाने की गलती बिलकुल भी ना करे क्यूंकि य आपकी जान पर भारी पड़ सकता है नमबर नाइन वाइल्ड एरम टेस्टी बेरीज की तरह दिखने वाले इस फल के कई नाम है जैसे एरम मैकुलेटम, एरम लिली, बॉबिन्स, एडर्स रूट और ये योरप और टर्की में पाया जाता है कई बार लोग इस फल को बेरी स स्किन में सूजन आ जाती है इसके साथ ही सांस लेने में परिशानी होने लगती है बॉडी में जलन होने लगती है और पेट दर्ध होने लगता है इतना ही नहीं ये फल हमारी बॉडी को वाइटमिन और एंटी ऑक्सिडेंट देने की बजाए चीन लेता है दुनिया के सबस नुकसान भी नहीं पहुचता है नॉर्थ अमेरिका में पाया जाने वाला ये फल भी जमीन पर ही उखता है और हरे रंका होता है इनको प्रिकली क्यूकंबर और बुर क्यूकंबर के नामों से भी जाना जाता है इससे पहले जिन दो फलों को आपने वीडियो में देखा वो देखने में अच्छे और अट्राक्टिव लग रहे थे लेकिन इस फल को तो देख कर ही कोई भी इससे चार कदम पीछे हट जाएगा ये फल ना सिर्फ खाने में नुकसान दायक है बलकि इसके उपर नुकीले काटे किसी को भी अच्छी कासी चोट दे सकते है इसके काटों से बचते बचाते अगर कोई इस फल को खा भी ले तो ये हेर फॉल और पेट दर जैसी समस्या खड़ी कर सकता है वैसे इस फल के रंग रूप से लोग इस अजान फल को खाने की कोशिश नहीं करते और काटे होने की वज़़य से जानवर भी इनको कम ही खाते है और इनी और रीजन्स के लिए इस फल को दुनिया का सबसे ज़रीला फल भी माना जाता है इनका नाम पाइनेपल लिली क्यों है? ये शैद आपको इस फल को देख कर ही पता लग गया होगा जिस तरह पाइनेपल होता है उसी तरह ये फल भी दिखाई देता है खास कर फल के टॉप पर छोटी छोटी हरी पत्तिया इसको पाइनेपल की तरह तयार कर देती है बस इसका रंग परपल होता है जब ये फल छोटा होता है तब इसका रंग हरा होता है और धीरे धीरे ये परपल और पिंक होता चला जाता है जो लोग इस फल की खुबसूर्ती को देख कर इनको खाने की गलती कर बैठते हैं उनको गंभीर समस्याओं से जोजना पड़ता है जैसे पेट दर्द, शरीर में खुजली और सांस फूलना साउथ एफ्रिका, बॉट्सवाना, जिंबाववे और मालावी जैसे जगों पर पाये जाने वाले ये पाइनेपल लिली को पाइनेपल फ्लावर्स के नाम से भी जाना जाता है ये ज्यादातर जंगलों में और नदी के किनारे पाये जाते हैं गर्म जगों पर ये पॉइजनस फल नहीं पाया जाता नॉर्ट अमेरिका, इस्टन कैनिडा, मिडवेस्टन और इस्टन उनाइटिट स्टेट्स में पाये जाने वाले इस फल को एक्टेहिया पैकिपोडा और वाइट बेंड बेरी भी कहा जाता है जैसा कि आप देखी रहे है, ये फल किसी डॉल की आँख की तरह दिखाई देता है इसलिए इसका नाम डॉल्स आइज रखा गया है इस पेड की एक टेहनी पर करीब 20 से 25 फल होते है ये पेड और इसका फल दोनों ही काफी जहरीले होते है इस पेड में कार्डियोजेनिक टॉक्सिन्स होते है जिसके वज़र से अगर कोई एक ही फल खा ले तो ये टॉक्सिन उसकी कार्डियक मुसिल्स टिशू पर हमला कर देता है अगर पीडित व्यक्ती को समय पर हॉस्पिटल ना पहुचाया जाए तो उसको पैरलिसिस हो सकता है और कई बार तो लोगों की मौत तक हो जाती है लेकिन अच्छी बात ये है कि ये फल या पेड पक्षियों को दुक्सान नहीं पहुचाता है तो ये एक जेतावनी है कि जो फल अच्छा दिखाई दे जरूरी नहीं कि वो स्वादिष्ट भी हो कई बार अंजाने फल जहरीले भी हो सकते है इसलिए तो लोग कहते हैं हर चमकती चीज सोना नहीं होती दुनिया के सबसे खतरनाक और जहरीले फलों में से एक रोजरी पी, उनाइटिट स्टेट्स, नॉर्थ अमेरिका और इंडिया की कुछ जगों पर पाया जाता है जिनको अब्रस, प्रिकेटोरियस और जेक्यूरिटी बीन के नाम से भी जाना जाता है ये पेड़ पर उखता है, जो दूर से देखने में मटर की तरह लगता है जैसे जैसे ये बीज पकते जाते है, ये फलियों से बाहर निकलने लगते है इन फलियों के अंदर से जो बीज निकलता है, वो लाल और काले रंका होता है जिसको डेविल आय कहा जाता है अगर कोई इन बीजों को खा ले तो उल्टी, बेहोश होना, लिवर फेलियर जैसी दिक्कतों को जहलना पड़ता है इसके अलावा कभी कभी तो लोगों की मौत तक हो जाती है इन बीजों के इतने जहरीले होने की वज़े से लोग इन से दूर रहना ही पसंद करते है लेकिन इनकी खुबसूरत अपीरिंस की बज़े से कई जगों पर लोग इनको जूलरी बना कर बेचते है जैसे नेकलिस और प्रेसलेट, हाँ लेकिन ये जूलरी छोटे बच्चों को पहनाना सक्त मना है नॉर्थ अमेरिका और एशिया में पाया जाने वाला ये फल ब्लू कलर का होता है जो देखने में काफी टेंटेंग और टेस्टी दिखाई देता है बिल्कुल एक ब्लू बेरी की तरह इस फल को देखकर अकसर लोग इसको खाने की गलती कर देते है जो उनको भारी पड़ती है वैसे तो बड़े लोगों को इस फल को खाने से जादा नुकसान नहीं होता लेकिन ये अक्सर बच्चों को कुछ जादा ही नुकसान पहुचाता है जिसकी वज़स से बच्चों को पेट दर्द, उल्टी और स्किन प्रॉब्लम्स जैसी समस्याओ से चूजना पड़ता है तो आगे से ध्यान रखिएगा कि आप किसी भी फल का अट्राक्टिफ कलर देखकर उसको खाने की गलती मत करना और बच्चों को तो ऐसी चीजों से दूर ही रखना, नहीं तो परिणाम बहुत बत्तर हो सकते है उनॉनिमस यूरोपियस और कॉमन स्पिंडल के नाम से जाना जाने वाला ये फल योरोप में पाया जाता है ये फल अभी तक का इस लिस्ट का सबसे सुन्दर देखने वाला फल है, जो बहार से पिंक कलर का होता है और अंदर से औरेंज जैसा होता है फल ही नहीं, इस फल का पेड़ भी हलका पिंकिश होता है, जो इस फल के साथ काफी मेल खाता है कई लोग इस प्यारे से दिखने वाले फल को अपने घर के बगीचे में लगाने का सोचते है लेकिन इस फल को घर पे रखना मतलब मुसीबत को खुद ही नियोता देना है क्यूंकि इसके छूने मात्र से ही स्किन इंफेक्शन हो सकता है और इसके बीच को खाने से किटनी फेलियर जैसी गंभीर बीमारियों से जूजना पड़ सकता है ये फल बच्चों के लिए तो और भी ज्यादा खतरनाक है क्योंकि ये उनकी जान तक ले सकता है तो अगर आप इन प्यारे दिखने वाले फलों को घर में लगाने का मन बना रहे थे तो ये प्लैन ड्रॉप कर दे देखने में लगबग तर्बूस की तरह देखने वाला ये फल काफी खतरनाक है अफरिका में पाए जाने वाले इस मेलन का बाहर से रंग तो तर्बूस की तरह होता है लेकिन अंदर से ये लाल नहीं पल की सफेद होता है हाँ मगर दिखने में काफी अच्छा लगता है अगर बात करें इसके स्वात की तो ये खाने में आपको तर्बूज या पाइनेपल जैसा टेस्ट देगा लेकिन इसको खाने के बाद आपके पेट में दर्द और वामिटिंग आ सकती है तो आप चाहे जितने भी भूखे क्यों न हो जमीन पर तर्बूस की तरह लगने वाले और दिखने वाले इस फल से थोड़ा दूर ही रहे इतना ही नहीं घोडे, गाए, भैस और बक्री जैसे जानवरों को तो इससे और भी ज्यादा दूर रखे क्योंकि जानवरों के लिए तो ये फल इंसान से भी ज्यादा खतरनाक है ऐसे ही तो इस दुनिया के सबसे जहरीले फलों में से एक नहीं माना जाता रहा नॉर्थ अमेरिका में पाए जाने वाले इस फल को सेफिलैंथिस ऑक्सिडेंटिलिस, कॉमन बटन बुश, बटन विलो और हनी बेल्स भी कहा जाता है जो किसी लेक के पास असानी से देखने को मिल सकता है ये फल देखने में किसी लीची की तरह दिखाए देता है इस फल के साथ ही इस पेड़ पर एक फूल भी आता है जो खुद ही हनी प्रेड्यूस करता है और उसको बीस कंस्यूम करती है ये फल और फूल दोनों ही इंसानों के लिए खतरनाक होते है इसके फूल में सेफलोथिन नाम का टॉक्सिन मौजूद होता है जो इंसानों में वामिटिंग और पेरलेसिस जैसी समझ्या खड़ी कर सकता है इसके अलावा ये जानवरों के लिए भी खतरनाक होता है खास कर घोडों के लिए घोडों को इस फलों और फूलों से दूर ही रखना चाहिए इस वीडियो को देखने के बाद चायद आप ये काफी अच्छे से समझ गए होंगे कि अगर कोई आपको ऐसा फल खाने के लिए दे जो आपने पहली बार देखा हो तो उसको बिलकुल ना खाए क्योंकि वो फल आपको कुछ भी नुक्सान पहुचा सकता है तो कैसी लगी आपको आज की हमारी जान बचाने वाली वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताए वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे और प्रेस करे बेल आइकन